हेलो दोस्तों, ashus cooking magic से मैं हूं आशु और आप सबका स्वागत करती हूं आप ही के चैनल पे। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल video लेके आई हूं और इस स्पेशल video में हम बनाएंगे स्पेशल चाय। स्पेशल चाय यानी कि kadak chai। कड़क और स्पेशल चाय को बनाने का बिल्कुल सही तरीका आज के video में मैं आपको बताऊंगी। तो video में मेरे साथ बने रहिएगा। video पसंद आए तो LIKE, SHARE और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। तो आज का video है चाय लवर्स के नाम, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो हैं।
स्पेशल चाय बनाने का जो टिप नंबर वन है, वो सबसे पहला टिप नंबर वन ये है कि आपको जो दूध डालना है चाय के लिए उसको बाहर निकाल के रखना है, यानी कि वो नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए। बहुत ज़्यादा ठंडा ठंडा दूध डाल के हम चाय नहीं बनाएंगे। जब भी आप फ्रिज से चाय दूध निकाल के चाय बनाते हैं ना, तो वो स्वाद कुछ अलग हो जाता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। जिस तरह से मैं आपको चाय बनाना बता रही हूँ और जिस तरह से आप पहले बनाते थे, तो दोनों में आप फ़र्क महसूस करेंगे। और इस चाय को बनाने के लिए हम कुछ स्पेशल मसाले यूज़ करेंगे, तो वो यहाँ पे हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। अदरक है, हमने एक इंच से थोड़ा कम लिया है, लौंग ली है तीन, इलायची दाना लिया है और काली मिर्च ली है। तो ये देखिए, इससे हम बनाएंगे स्पेशल चाय। तो सबसे पहले हम चढ़ा देते हैं चाय का बर्तन। तो यहाँ पे हमने चाय का ये बड़ा ही खूबसूरत सा बर्तन चढ़ा दिया है। तो पता है, पहले तो मैं आपको ये बता देती हूँ, ये बड़ा ही प्यारा चाय का बर्तन मुझे मेरी फ्रेंड पल्लवी ने दिवाली पे गिफ्ट किया है। मुझे बहुत पसंद है। जब से ये बर्तन आया है ना चाय का, तब से मैं सोची थी कि मैं आप लोगों के साथ चाय की रेसिपी SHARE करूँ। और गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। तो हमने गैस ऑन कर दी है और अब हम इसमें पानी डाल देंगे। जितनी कप आपको चाय बनानी हो उस हिसाब से आप पानी डाल दीजिए। तो मैं इसमें लगभग डेढ़ कप के करीब पानी डाल दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अब आपको क्या सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात याद रखनी है, जब भी हम चाय में पानी डालते हैं उसके बाद हम तुरंत ही सारे ingredients नहीं डाल देते हैं। पहले हम पानी को अच्छे से बॉयल करते हैं, ठीक है। पानी का जो कच्चापन होता है ना, उसे भी हमें ख़त्म करना होता है और पानी को अच्छे से बॉईल करना होता है। तो ये टिप नंबर दो है जिसको कि हर चाय प्रेमियों को याद रखना है कि चाय का पानी चढ़ाने के बाद पानी को हम अच्छे से बॉईल करेंगे, उसके बाद हम उसमें सारे ingredients डालेंगे। तो जब तक पानी बॉईल हो रहा है हम कुछ अदरक की कुटा कुटाई कर लेते हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पे टिप नंबर थ्री बताऊंगी। टिप नंबर थ्री क्या है कि जब हम अदरक डालते हैं चाय में तो कुछ लोग ग्रेटर से अदरक को घिस के डाल देते हैं। ये बहुत बड़ी गलती करते हैं आप लोग। अदरक को जब हम घिस के डालते हैं तो चाय का स्वाद कड़वा हो जाता है, अदरक का कड़वा कड़वा टेस्ट आता है। तो अदरक डालने का सही तरीका क्या है कि अदरक को हम कूचदानी में कूच के डालेंगे। तो ये रही अदरक और इसको हमने इसमें डाल दिया। और अदरक को अच्छे से क्रश करना है। तो क्रश करने में कोई भी कंजूसी मत करिएगा। जब आप अच्छे से अदरक को क्रश करेंगे तभी आपकी चाय बढ़िया बनेगी, कड़क बनेगी। तो कुछ छोटी छोटी टिप्स है जिनका आपको ध्यान रखना है। हम लोग क्या करते हैं ना जल्दी जल्दी में हमेशा ग्रेटर लेते हैं और फटाफट अदरक को ऐसे चाय के ऊपर घिस देते हैं। आगे से मत करिएगा। तो इस टिप नंबर थ्री को भी याद रखिएगा। तो चलिए अदरक को कूटना शुरू करते हैं। अदरक को कूटने से पहले हम अदरक के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। इस तरह से छोटे छोटे से चंक्स में काट लेंगे ना तो अदरक को कूटना आसान हो जाता है। तो हम फटाफट क्रश कर लेते हैं। उछलती बहुत है। तो ये देखिए अदरक को हमने क्रश कर लिया है। कितने अच्छे से क्रश कर लिया, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। ये देखिए अदरक अच्छे से क्रश हो गई है। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे लौंग, हरी इलायची और काली मिर्च के कुछ दाने। काली मिर्च आपको जैसी डालनी हो वैसी डालिए। काली मिर्च से क्या होता है ना कि चाय बहुत अच्छी और तेज़ बनती है। आप चाहें तो काली मिर्च के दाने छः डाल सकते हैं, दो डाल सकते हैं, तीन डाल सकते हैं। मैं तो छः डाल रही हूँ। और आप स्किप भी कर सकते हैं। जिनको गले में प्रॉब्लम है या सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है तो वो काली मिर्च ज़रूर डालें। तो यहाँ पे अब हम अदरक अदरक के साथ इलायची, काली मिर्च और लौंग को भी क्रश कर देंगे। तो ये लीजिए, ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से क्रश कर दी है। तो हमारी कड़क चाय बनने के लिए ये वाला मसाला रेडी है। तो देर किस बात की है, चलिए तो इसको चाय में डालते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं पानी खूब अच्छे से बॉयल हो रहा है। ये देखिए कितना अच्छे से उबल रहा है, है ना। बस इस टाइम पे हम ये क्रश किया हुआ अदरक, काली मिर्च, लौंग और हरी इलायची डाल देंगे। अब हमें क्या करना है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से बॉयल होने देना है, जिससे कि अदरक, काली मिर्च, लौंग का फ्लेवर पानी में खूब अच्छे से आ जाए और इसका कलर चेंज हो जाए। अब आप देखिएगा कि पानी का कलर चेंज हो रहा है। देखिए पानी का कलर चेंज हो रहा है ना, आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए गोल्डन कलर का पानी हो गया है। तो हमें इसे अभी और पकाना है, जिससे कि जो इनकी प्रॉपर्टीज़ हैं, काली मिर्च, इलायची, लौंग और अदरक की, वो पानी में अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और उसका जो फ्लेवर आएगा ना चाय में, तब आपकी चाय बहुत अच्छी बनेगी और आपको उसके बेनिफिट्स भी मिलेंगे। अगर आपको सर्दी, खांसी या कुछ भी गले में प्रॉब्लम है तो उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। आप चाहें तो इस टाइम पे तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हैं। तो लगभग हमने इसको एक मिनट अच्छे से पका लिया है। तो ये देखिए पानी का कलर कितना बढ़िया आया है, आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल गोल्डन कलर का पानी हो गया है। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया पानी का। तो बस अब इस टाइम पे हम डालेंगे चाय की पत्ती। चलिए अब चाय की पत्ती डालते हैं। तो चाय की पत्ती के बारे में भी बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप कौन सी चाय की पत्ती यूज़ करती हैं। मैं तो फ़िलहाल ताजमहल चाय यूज़ करती हूँ, इसकी चाय बहुत अच्छी बनती है। तो लगभग मैं दो से ढाई चम्मच चाय की पत्ती डाल दे रही हूँ, छोटी वाली, देखिए बहुत ही छोटी चम्मच है ये। अब चाय की पत्ती को भी हम अच्छे से पकने देंगे। चाय की पत्ती को हम यथास्थान रख देते हैं। अब हम चाय की पत्ती के साथ ही शक्कर डालेंगे। तो मैं होता है मैं शक्कर नहीं खाती हूँ, मैं देसी खांड इसमें दो चम्मच के करीब डाल दे रही हूँ। देसी खांड के फ़ायदे बहुत सारे होते हैं, पर शक्कर के नुकसान बहुत होते हैं, <laughs> तो इसीलिए मैं शक्कर नहीं खाती हूँ। आप लोग भी कोशिश करिए कि खांड यूज़ करें। शक्कर को हम चाय की पत्ती के साथ इसलिए डाल रहे हैं जिससे कि शक्कर अपने में से पानी को रिलीज़ करती है। अगर हम इसको दूध के साथ डालेंगे तो दूध पतला हो जाता है, तो चाय का स्वाद बिगड़ जाता है। तो इसीलिए चाय की पत्ती के साथ हम शक्कर को डालते हैं। यहाँ पे हमने शक्कर डाल दी है, अच्छा सा बॉयल आ गया है। तो चलिए शक्कर और चाय की पत्ती दोनों पक गई है। अब हम इसमें दूध डाल देते हैं एक कप के करीब। दूध हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से बॉयल होने देंगे।
दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे हम चाय को अब पकाएंगे। चाय जब मीडियम फ्लेम पे पकती है तो उबल के नीचे गिरने लगती है, तो वो गिरे नहीं, इसके लिए हम क्या करेंगे, दाल वाली करछी लेंगे और उसको इस तरह से चलाते रहेंगे। सिर्फ दो मिनट का कमाल है और इस दो मिनट में ना आपकी चाय बेहतरीन बन जाएगी। तो जो टिप मैं आपको बता रही हूँ कि गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और दाल वाली करछी से इस तरह से आप इसको चलाते रहेंगे तो चाय आपकी उबल के बाहर की तरफ गिरेगी नहीं और आपकी चाय बिल्कुल कड़क मसालेदार स्पेशल चाय बन के सिर्फ दो मिनट में तैयार हो जाएगी। तो बहुत ही आसान, बहुत ही ऑथेंटिक, बहुत ही लाजवाब रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है चाय बनाने की। सारी बारीकियां, सारे सीक्रेट्स मैंने आज आपके साथ शेयर कर दिए हैं। तो जो भी टिप्स बताया है उन सारी बातों का ध्यान में रखिएगा और इस चाय की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चाय का कलर आप देखिए कितना लाजवाब, कितना शानदार है। बहुत ही बढ़िया हमारी चाय बनके तैयार हो चुकी है। तो गैस की फ्लेम को करते हैं बंद और इस बढ़िया सी कड़क स्पेशल चाय को हम छान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चाय वाले भैया जिस तरह से चाय देते हैं ना, वही वाले जो ग्लास है उसमें मैं ये चाय सर्व कर रही हूँ। भाई मुझसे तो रहा नहीं जा रहा, मेरी तो बिल्कुल कड़क चाय बनके तैयार हो चुकी है। फटाफट मैं इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ, दालचीनी का चुटकी भर पाउडर और इलायची पाउडर। इलायची और दालचीनी का चुटकी भर पाउडर डालिए और खुशबूदार कड़क चाय का आनंद लीजिए।
तो भाई मेरी तो चाय बनके तैयार हो चुकी है और मैं इस चाय का लुत्फ़ लेने जा रही हूँ। तो मैं आपको अभी ये खुशबूदार बढ़िया सी चाय पी के बताती हूँ कि कैसी बनी। लाजवाब, शानदार। फ्रेंड्स, तो आप लोग इस चाय की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। जो लास्ट में मैंने दालचीनी और इलायची डाला है ना, उसकी महक इतनी बढ़िया आ रही है ना कि होटल और रेस्टोरेंट और ढाबा कहीं का भी नाम ले लीजिए, सब जगह की चाय फेल है। तो ये चाय तो एक बार बनती है बनाना। तो इस चाय की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम फिर मिलेंगे इसी तरह की एक लाजवाब सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, घर का बना हुआ खाना खाइए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए। Bye bye and take care.